कोरोना वाइरिस संक्रमर्ण के कारण लॉगडाउन में भी उत्तरप्रदेश के मुख्य मंतरी पांच लाग से अधिक प्रवासी कामगर या श्रमिकों को काम देंगे मुख्यमंत्री ने शेनिवार को टीम 11 के साथ कोरोना वाइरस संक्रमन की समीक्षा के दोरान बैठक में मौजूद अधिकारियों को सभी प्रवासी कामगर वश्रमिकों को रोजगार उपलब्द कराने के लिए शीग रही व्रेहत कारी योजना बनाने का निर्देश दिया सीम योगिया अधितिनात ने कहा कि पांच लाग से अधिक कामगारों की चुनोती को अफसर में बदला जाएगा पहले तो सभी की सुरक्षित वापसी हो फिर लेबर रिफरम कानून के जरिये गावों वा कस्बों में ही नौकिया रोजगार देनी की योजना को मूर्त रू में पहुँच चुके हैं अभी बाकी लोग 35 ट्रेन से आज या कल तक पहुँचेंगे प्रति दिन 35-40 ट्रेनों से प्रवासी कामगार व श्रमिक प्रदेश वापस आ रहे हैं CM योगी आदितिनाथ ने कहा कि सभी प्रवासी कामगार श्रमिकों को नौकरी देने के लिए हम लेबर रिफॉर्म कानून ला रहे हैं लेबर रिफॉर्म से सभी प्रवासी कामगारों को बड़ा फायदा होगा और रोजगार सिजन की व्याप्रक संभावनाई बढ़ेंगी प्रदेश ये सभी कामगारों का पॉरिंटीन काल पूरा होते ही सरकार उन सभी के रोजगार और नौकरी के विवस्था करेगी इनको शमता के अनुसार मन रहेगा इट भटो के अलावा चीन ने मिलो और में सेमी सेक्टर में रोजगार देने की योजना बनी है इनमें भी जिनमें बिमारी के थोड़े भी लक्षन है उन्हें उपचार के लिए कोविड अस्पतालों में भीजा जा रहा है